हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीरीज़ कंटिन्यू करने जा रहे हैं जो कि मैंने स्टार्ट करी है bit manipulation zero to hero series. ठीक है, इसमें हम लोग bit manipulation basics से लेकर एडवांस तक पढ़ रहे हैं। पहले ही मैंने यहाँ पे देखो दो वीडियोस डाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस है। अगर आपने वो चेकआउट नहीं किए तो पहले वो चेकआउट कर लेना, क्योंकि ये दो वीडियोस के बेस्ट हम लोग यहाँ पे आज थर्ड वीडियो बना रहे हैं। तो चलिए बिना वक्त गवाए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। तो यहाँ पे देखो, प्रीवियस वीडियो में हमने ये सेकेंड वाले वीडियो में देखा था कि हम लोग किस तरह से चेक कर सकते हैं कि आयथ बिट है वो जीरो है या फिर वन है। अब देखो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग थोड़ा सा एडवांस देख रहे हैं। क्या कर रहे हैं, अगर आयथ बिट अगर जीरो होगी तो उसे क्या कर रहे हैं हम लोग वन कर रहे हैं, वन होगी तो उसे वन ही रहने दे रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि हम लोग जो बिट है उसे सेट कर रहे हैं। तो हमें वही करना है। हमारा क्वेश्चन है देखो, सेट the ith bit. ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है। अब देखो दोस्तों, सेट से मेरा मतलब क्या है, सेट से मेरा मतलब है कि वो वन करनी है। अगर वन होगी तो हमें कोई ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि वन है तो हम लोग सिर्फ उसे वन ही रखने वाले हैं। अगर लेकिन जीरो है तो हमें उसे वन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इसे हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, तो सबसे पहले ये देखो, ये फर्स्ट वाली टेस्ट केस को मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। तो थर्टीन जो है उसे मैं यहाँ पे बाइनरी में रिप्रेजेंट करता हूँ। ठीक है, ये हमारा थर्टीन का बाइनरी है। अब देखो I equal to second, यानी ये जो बिट है ये वाली, इसे मुझे क्या करना है, सेट करना है। तो इसे अगर मैं सेट करूँगा तो मेरा आउटपुट क्या बन जाएगा, वन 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 वन, पूरा का पूरा मेरे वन हो जाएगा। इसका मतलब मेरा आउटपुट क्या आना चाहिए उस केस में, फिफ्टीन आउटपुट आना चाहिए। तो दोस्तों अब देखो वन वन जीरो वन को मुझे वन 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 में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों ये मैं किस तरह से करूँगा, तो देखो हम लोग हम लोगों को क्या करना पड़ेगा। देखो सिंपल सी बात है, मुझे जीरो को वन में कन्वर्ट करना है। यहाँ पे अगर देखो तो हम लोग बेसिकली कर क्या रहे हैं, तो ये जीरो को हम लोग वन में कन्वर्ट कर रहे हैं, राइट। तो हमें एक्चुअल में जीरो को वन में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर हमने और ले लिया, ठीक है, हमारा बिटवाइज और ले लिया वन के साथ जीरो का, तो मुझे वन मिल सकता है। तो मुझे कैसे भी करके ये वाली पोजीशन पे वन लाना है और बाकी सारी पोजीशन पे मुझे जीरो लाना है, तो मेरा काम बन जाएगा। ठीक है, मुझे सिर्फ यही करना है, राइट। तो मैं क्या करूँगा, तो मैं सिंपली करूँगा, यहाँ पे देखो हमारा जो नंबर गिवन है वो हमें यहाँ पे है। मुझे क्या करना है, इस पोजीशन पे वन लाना है, राइट। तो मैं क्या करूँगा, हमारा एक वन ले लूँगा, ठीक है। मुझे मास्क बनाना है। मास्क क्या बनाना है, यहाँ पे सारी जगह पे होना चाहिए जीरो, ठीक है। ये हमारा एन है और ये हमारा मास्क है, तो मुझे ये मास्क बनाना है। तो दोस्तों उसके लिए मैं क्या करूँगा, देखो वन को एन, ठीक है, हमें जो भी आई दिया है आई माइनस वन पोजीशन से लेफ्ट शिफ्ट करूंगा, ठीक है, वन ले लूंगा, उसे लेफ्ट शिफ्ट करूंगा, लेकिन आई माइनस वन पोजीशन से। अब देखो आई हमारा इस केस में टू है, टू माइनस वन यानी वन पोजीशन से मैं लेफ्ट शिफ्ट करूंगा तो मुझे ये बन जाएगा। अब मैं क्या करूंगा, इनका ले लूंगा, बिटवाइज और ले लूंगा, तो देखो यहाँ पे आ जाएगा वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, तो जो हमारा डिजायर्ड आउटपुट था वो हमें मिल चुका है। तो इस तरह से हम लोग करेंगे, लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर का यूज़ करके हम लोग यहाँ पे उस बिट को सेट करेंगे। देखो बिट को सेट करना है तो मैंने यहाँ पे और की यूज़ किया है, ठीक है। अब ये सेकंड वाला टेस्ट केस ले लेते हैं। अब देखो 15 है, उसे मैं रिप्रेजेंट करता हूँ बाइनरी में, तो ऑलरेडी सारे वंस है और i equal to three लिया है, मुझे इसे सेट करना है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, देखो ऑलरेडी सेट है तो मुझे चिंता करने की बात नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने अगर ये एल्गोरिदम लगाऊंगा तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, जो आउटपुट है वो हमें मिलने ही वाला है। तो देखो वन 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 है, मुझे क्या करना है, ये थर्ड बिट पे वन चाहिए तो मैं यहाँ पे वन लिख दूंगा, बाकी सारी जगह पे जीरो लिख दूंगा। अब देखो ये मेरा मास्क है, इसे मैं किस तरह से बनाऊंगा, इसे मैं बनाऊंगा one left shift I minus one से, तो ये मेरा मास्क बन जाएगा। अब मैं क्या करूंगा, इनका बिटवाइज और ले लूंगा, तो देखो वन जीरो होता है वन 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 वन, जो कि मेरा डिजायर्ड आउटपुट था कि मुझे उसे सेट करना है। ऑलरेडी सेट था तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन देखो हमें आउटपुट भी वही मिल रहा है, तो इसका भी आउटपुट हमें 15 मिल जाएगा। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को किस तरह से बिट को सेट करना है ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको कोई डायरेक्टली नहीं पूछेगा कि भाई इसे सेट करके दिखाओ, लेकिन अब जब कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे तब आपको ये बहुत बार देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं इसका भी कोड करके आपको दिखा देता हूँ। तो हमें क्या करना है, सेट करना है, ठीक है। इंट मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेट बिट नाम से फंक्शन बनाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे देखो हम क्या करेंगे, एक n ले लेंगे और एक i ले लेंगे, ठीक है। N क्या कौन सा नंबर है और i मतलब कौन सी पोजीशन पे हमें बिट सेट करना है। अब देखो मैंने यहाँ पे किया क्या क्या था, हमें क्या करना था, तो बिटवाइज और करना था, किसके साथ, तो n के साथ। तो n और हम लोग क्या करेंगे, देखो यहाँ पे बिटवाइज और किसके साथ किया है, हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हमारा जो वन है उसे लेफ्ट शिफ्ट कर रहे हैं, लेकिन कितने टाइम कर रहे हैं, एन माइनस वन, ठीक है, i minus one time left shift कर रहे हैं। तो जैसे ही हम लोग इतना करेंगे तो हमारा मास्क बन जाएगा। और हमने उसके साथ क्या किया था, बिटवाइज और किया था एन के साथ। तो मैंने सिंपली यहाँ पे एक लाइन में लिखा है, आप लोग चाहे तो मास्क सेपरेट लाइन में बना सकते हो और रिटर्न सेपरेट लाइन में कर सकते हो। तो मैं इसे रन करके दिखा देता हूँ। तो एन की वैल्यू सबसे पहले जो हमने यहाँ पे ली थी वो ले लेते हैं थर्टीन और टू, तो थर्टीन और यहाँ पे टू ले लेता हूँ। तो सॉरी मुझे यहाँ पे फंक्शन को कॉल भी तो करना है, मैंने फंक्शन को यहाँ पे कॉल ही नहीं किया। तो यहाँ पे हम लोग कॉल करते हैं सी आउट, हम लोग सेट बिट फंक्शन को यहाँ पे कॉल करेंगे।
ठीक है, और यहाँ पे हम लोग एन कॉमा आई को पास करेंगे, ठीक है, और सिंपली मैं अभी इसे रन करता हूँ तो देखते हैं क्या आउटपुट आता है। तो देखो सबसे पहले फिफ्टीन सॉरी थर्टीन और क्या था, टू था, तो हमें फिफ्टीन आउटपुट मिल रहा था। जी हाँ देखो मिल रहा है। अभी मैं डालता हूँ फिफ्टीन और थ्री हमने लिया था शायद, देखते हैं, हाँ तभी भी फिफ्टीन मिल रहा है। तो मेरे ख्याल से देखो हमने यहाँ पे किस तरह से बिट को सेट करना है वो हमने यहाँ पे सीख लिया है। अब दोस्तों इसका ही नेक्स्ट क्वेश्चन हमें मिलता है जो कि होता है अनसेट द आयथ बिट, ठीक है। जिस तरह से हमने बिट को सेट किया उसी तरह से हमें अनसेट करना भी हमें मिलता है। तो देखो यहाँ पे अनसेट से मेरा मतलब क्या है, अनसेट से मेरा मतलब है कि बिट को जीरो में कन्वर्ट करना, ठीक है। अगर वन होगी तो उसे जीरो में कन्वर्ट करना, जीरो होगा तो हमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, वो तो जीरो ही रहने वाली है। अब देखो यहाँ पे हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है। अब देखो बिट वाइज हमें वन बनाना था तो हमने क्या यूज़ किया था, और यूज़ किया था। अब देखो जीरो बनाना है तो हम लोग एंड यूज़ करेंगे, सिंपल है। हम किसी भी नंबर का हमने अगर जीरो के साथ एंड ले लिया, ठीक है, जीरो एंड जीरो या फिर जीरो एंड वन ले लिया, तभी दोनों का आउटपुट हमें जीरो मिल रहा है। इसका मतलब हम लोग यहाँ पे जीरो, ठीक है, एंड यूज़ करेंगे, बिटवाइज एंड यूज़ करेंगे। अब देखो बिटवाइज एंड यूज़ करना है तो सबसे पहले देखो हम लोग ये टेस्ट केस को देखते हैं। थर्टीन का बाइनरी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, तो ये हो गया थर्टीन का बाइनरी। अब देखो मुझे क्या करना है, थर्ड जो बिट है, ये जो थर्ड बिट है ये वाली, इसे जीरो में कन्वर्ट करना है। तो देखो तो यार यहाँ पे देखो हमें अनसेट करना है, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसी को यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ। अब देखो मुझे क्या करना है, थर्ड पोजीशन पे यहाँ पे जीरो लाना है किस तरह से भी, और बाकी सारी पोजीशन पे वन लाना है। तो ये मुझे एक्चुअल मास्क बनाना है, ठीक है, ये इस तरह का मास्क बनाना है। अगर देखो मैंने एंड ले लिया इसके साथ तो मेरा फाइनल आउटपुट क्या बनेगा, यहाँ पे वन आएगा जीरो, यहाँ पे जीरो और वन। देखो मेरा अल्टीमेट जो टास्क था यहाँ पे इसे जीरो बनाना वो मेरा कंप्लीट हो चुका है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मुझे ये मास्क किस तरह से लाना है वो हम लोग देखते हैं, ठीक है। हमने अभी तक किस तरह से मास्क बनाया है, अभी तक मास्क हमने इस तरह से बनाया है कि हमारा यहाँ पे वन आएगा और बाकी सारी पोजीशन पे जीरो आएगा। ये मास्क हमने बनाया है, ये हम लोग किस तरह से बनाए थे, तो वन को हम लोग लेफ्ट शिफ्ट करते हैं आई माइनस वन पोजीशन से, तो ये मास्क हमारा बन जाता है। लेकिन दोस्तों अब हमारा मास्क देखो कुछ इस तरह से है, जहाँ पे भी हमारा जीरो है वहाँ पे वन है। तो दोस्तों इसे हम लोग अचीव कैसे करते हैं, तो इसका हम लोग ले लेते हैं कॉम्प्लीमेंट। मैं जैसे ही कॉम्प्लीमेंट लेता हूँ, जीरो का हो जाता है वन, वन का हो जाता है जीरो, ये जीरो का वन और इसका भी वन हो जाता है। तो देखो हमारा जो टास्क था कि हमारा मास्क बनाना वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, उसके साथ एंड ले लेंगे तो हमारा काम बन जाएगा। तो इस तरह से हमारा आउटपुट आना चाहिए। इसको अगर मैं डेसिमल में कन्वर्ट करूँ तो हमारा आउटपुट आना चाहिए नाइन, ठीक है। अगर मैंने थर्टीन की ये वाली बिट अनसेट कर दी तो हमारा नाइन आउटपुट आना चाहिए। अब देखो नाइन का हम लोग देखते हैं, ठीक है, ये जो सेकेंड टेस्ट केस है उसका भी हम लोग देखते हैं। N इक्वल टू नाइन है और आई की वैल्यू है फोर, तो नाइन का मैं बाइनरी यहाँ पर लिख देता हूँ, ये है नाइन का बाइनरी, ठीक है। अब देखो ये जो बिट है ये ये वाली, इसे मुझे अनसेट करना है। तो मुझे देखो क्या करना है, मुझे अल्टीमेटली यहाँ पे लाना है जीरो और बाकी सारी पोजीशन पे लाना है वन, ठीक है, यही तो हमारा टास्क है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये वाले मास्क को बनाएंगे। किस तरह से बनाएंगे, हम लोग वन को लेफ्ट शिफ्ट करेंगे आई माइनस वन पोजिशन से, तो हमारा मास्क क्या बनेगा उस टाइम पे, तो मास्क बनेगा वन जीरो जीरो जीरो, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इसका ले लूँगा कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट लेने पे जीरो वन वन जो कि हमारा मास्क बन जाएगा, और हम लोग यहाँ पे बिटवाइज एंड ले लेंगे, तो बिटवाइज एंड लेने पे जीरो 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 वन, यानी अल्टीमेटली हमारा आंसर जो आने वाला है वन आने वाला है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हम लोग करते हैं, ठीक है। यहाँ पे नया कंसेप्ट ये था कि हमें यहाँ पे ये जो कॉम्प्लीमेंट लेना था, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट मतलब क्या होता है, वन का जीरो हो जाता है, जीरो का वन हो जाता है, ठीक है। तो वो यहाँ पे नया कॉन्सेप्ट था, तो यहाँ पे इसे भी कोड कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं डालता हूँ इंट अनसेट बिट नाम से हम लोग फंक्शन बनाते हैं, और यहाँ पे हम लोग क्या क्या करेंगे, तो n और i को पास कर देंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, तो अल्टीमेटली हमें रिटर्न क्या करना है, n एंड रिटर्न करना है। लेकिन देखो थोड़ा सा यहाँ पे क्या करना है, तो हमें सबसे पहले देखो ये हम लोग लिख लेते हैं कि हमें मास्क बनाना है, तो हमें हम लोग क्या करते हैं, one left shift I minus one करते हैं। तो यहाँ पे लिखता हूँ one left shift I minus one, ठीक है। लेकिन सिर्फ इतना करने से हमारा काम नहीं चलेगा, हमें यहाँ पे इसका कॉम्प्लीमेंट भी लेना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट वाला साइन लगा दिया है, और इतना सा करने से, ठीक है, ये एक लाइन से जो है हमारा सारा काम बन जाएगा। तो यहाँ पे मैं फंक्शन कॉल कर देता हूँ अनसेट बिट, ठीक है, अनसेट बिट मैंने यहाँ पे फंक्शन कॉल कर दिया है। अब मैं रन करता हूँ, तो जो हमने टेस्ट केसेस देखे थे वही देखते हैं, थर्टीन और थ्री, तो इसका आउटपुट हमें नाइन मिला था। यहाँ पे देखते हैं नाइन ही मिला है। अब नाइन और फोर को हम लोग करते हैं तो इसका हमें फोर वन मिलना चाहिए, नाइन और फोर और वन मिल रहा है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को क्वेश्चन और सॉल्यूशन दोनों समझ में आ गए होंगे, क्योंकि यार बहुत ही सिंपल है लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी है। अगर आपने ये दो वीडियोस, ये जो ऊपर वाले मैंने लिखे हैं, ये अगर आपने अच्छे से देखे हैं तो आपको यहाँ पे कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा तो नीचे कमेंट करके बताना कि भाई हमें नया सीखने को मिला है, और साथ ही साथ आपके दोस्तों के साथ इसे ज़रूर से शेयर कर लेना। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।